सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें रोज़ की रोज़ नई नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Hello friends, कैसे हैं आप सब? आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल GYAN SARITA रोचक जानकारी में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की video me हम बताएंगे रसोई से जुड़ी हुई कुछ खास टिप्स जिन्हें अपनाकर आपकी रसोई का काम बहुत ही आसान हो जाएगा। तो friends, आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। बहुत से लोगों की ये सोच होती है कि घर पर रहने वाली महिलाओं को ज़्यादा काम नहीं पड़ता, लेकिन ऐसा सोचना गलत है क्योंकि रसोई में समय पर नाश्ता, दोपहर का खाना, डिनर के अलावा घर पर आए मेहमान की खातिरदारी करना आसान काम नहीं है। इसके अलावा स्नैक्स टाइम और बच्चों के फेवरेट फूड का भी बहुत ध्यान रखना पड़ता है। इसके काम में ज़रा सी भी देरी हो जाए तो इसके लिए दोष भी गृहिणी को ही दिया जाता है। अगर खाने का स्वाद अच्छा ना हो तो भी परेशानी बढ़ जाती है। तो आज की video के माध्यम से हम आपको कुछ ऐसे आसान से टिप्स बताएंगे जिन्हें करके आप आसानी से अपने किचन का काम पूरा कर पाएंगी और आपके खाने का स्वाद भी बढ़ जाएगा। सबसे पहले टिप्स है, समोसे का आटा गूंदते समय इसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिलाने से समोसे कुरकुरे बनते हैं। अगर आप घर पर भटूरे बनाना चाहती हैं तो आटे में खमीर जल्दी बनाने के लिए इसमें दो तीन स्लाइस ब्रेड के तोड़कर डाल दीजिए, इससे खमीर जल्दी उठेगा। तीसरा है, दही बड़े बनाने के लिए दाल पीस रही हैं तो इसमें थोड़े थोड़ी सी सूजी भी मिला लें, इससे बड़े ज़्यादा नरम और मुलायम बनेंगे। अगर आप टिक्की के शौकीन हैं और टिक्की घर पर बनाना चाहते हैं तो आलू की टिक्की के मिश्रण में एक कच्चे केले को उबाल कर उसे इसमें मिक्स कर ले, इससे टेस्ट बढ़िया आ जाएगा। पांचवी टिप्स है friends, प्याज ज़्यादा काट लिया है तो इसे फेंकने के बजाय इसमें थोड़ा सा नमक और सिरका मिलाकर रख दें, इसे सलाद की तरह खा सकते हैं। छठी टिप्स है, दूध फटने का आभास हो रहा हो तो इसमें एक चम्मच पानी और आधा चम्मच खाने का सोडा मिलाकर उबाल दें, इससे दूध नहीं खराब होगा, फटेगा नहीं। अगर आप घर पर देसी घी बना रही हैं तो घी बनाते समय ज़रा सी तेज़ आंच होने पर घी जल्दी जल जाता है और काला हो जाता है। घी का कालापन दूर करने के लिए इसमें ताज़ा आलू का टुकड़ा काट कर डालकर घी गरम करें, इससे घी साफ़ हो जाएगा। आलू के बने चिप्स स्टोर करने के लिए इसमें सूखी लाल मिर्च व नीम की सूखी पत्तियां रख दें, इससे गंध नहीं आएगी। नींबू के अचार में नमक के दाने पड़ जाते हैं तो अचार में थोड़ी सी पीसी चीनी भी मिला दें, इससे अचार दोबारा ताज़ा हो जाता है। दसवीं टिप्स है friends, आम का अचार बनाते समय इसकी फांकों पर नमक और हल्दी लगा कर रखते हैं तो एक दो चम्मच पीसी चीनी भी बुरक दें, इससे अचार का अतिरिक्त पानी भी निकल जाएगा और अचार की रंगत भी खराब नहीं होगी। तो friends, आप भी इन टिप्सों को ज़रूर अपनाएं और अगर video हमारी पसंद आई हो तो हमारी video को लाइक करें, share करें
और कमेंट भी करें। फिर मिलेंगे अगली video के साथ।